हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? सब अच्छे, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल सही हूँ। आई होप सब घर में ठीक से होंगे, अपने घर वालों को सपोर्ट कर रहे होंगे और उनके सपोर्ट को ऊंचाइयों तक ले जाने के लिए हमारा अगला लेक्चर तैयार है आज का, जो marketing का तीसरा लेक्चर है। आई होप कि आपने पहले दो लेक्चर ध्यान से पढ़ लिए होंगे और जो बच्चे सीए करना चाहते हैं उनकी बेसिक वीडियोस है ना, मैं डाल चुका हूँ, पद्मावती वाले भी और उससे पहले कॉन्टेक्ट वाले भी, आप उसे देख सकते हैं। अब शुरू करते हैं आज का अपना अगला बहुत ही मज़ेदार लेक्चर है ना, marketing में functions of marketing. ठीक है, तो फास्ट ट्रैक मोड पे इसे पढ़ते हैं ताकि हम जल्दी से इस टॉपिक को ख़त्म कर सकें। अब देखो, अगर हम बात करते हैं functions of marketing, ऐसे हमने इससे पहले वाले बुक में हमने पढ़ा था फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट, कौन कौन से थे? Planning, organising, staffing, directing, controlling, है ना, पांच फंक्शन थे। जो फंक्शंस होते हैं वो क्या होते हैं? वो एक साइकिल, यानी कि वो एक करने का करता धरता इसे बोलते हैं ना, जैसे ऊपर वाला ही करता रहता है, है कि नहीं बात? तो ऐसी मैनेजमेंट को करने के लिए पांच तरीके बताए जाते हैं, planning, organising, staffing, directing, controlling. अगर हम मैनेजमेंट को टॉप तक पहुंचाना चाहते हैं तो ये पांच साइकिल हमारे लिए काम करती हैं स्टेप बाय स्टेप, कि पहले ये करेंगे, ये करेंगे। ऐसी marketing की जब बात करते हैं तो marketing के भी कुछ फंक्शंस होते हैं, यानी कुछ साइकिल्स होती हैं, कुछ स्टेप्स होते हैं या कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स होते हैं जिसके बिना marketing हो ही नहीं सकती। यानी marketing देखा जाए तो पूरा का पूरा मार्केटिंग चैप्टर इन डेढ़ पेज में है बस। जो हम आज फंक्शंस पढ़ेंगे ना, यही आने वाले फ्यूचर में टॉपिक्स हैं डिटेल्ड में, है ना। तो चलिए सबसे पहला फंक्शन स्टार्ट करते हैं, है ना, बेसिक बेसिक, आगे डिटेल में जब हम पढ़ेंगे तो अगले लेक्चर्स में देखेंगे। Gathering and analysing the market information. सबसे पहला फंक्शन क्या होता है कि सारे के सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठी करनी है। marketing का सबसे पहला काम होता है इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर लो, ठीक है। दूसरा एनालाइज कर लो। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल ये जो मैंने पिक लगा रखी है, यानी कि मुकेश अंबानी ने जब 2016 में, है ना, या 2017 में जब फ्री को फ्री करते थे डेटा, लोग मतलब एयरटेल वोडाफोन सब ढाई सौ ढाई सौ रुपये में एक जीबी देते थे, एक जीबी मतलब तब एक जीबी दो सौ पचास रुपये में रिचार्ज करता था मैं खुद, सोचो। तो मुकेश अंबानी ने क्या किया, मुकेश अंबानी ने ये देखा कि लोगों को चाहिए क्या, इन्फॉर्मेशन गैदर करो, तो लोगों को क्या चाहिए, रिसर्च करी, डेटा चाहिए सस्ते दाम में, एनालाइज करो कि भाई कैसे हम दे सकते हैं, ठीक है। तो उन्होंने फ्री कर दिया, छः महीने तक फ्री रखा, लोगों ने लाइन लगा के जियो का सिम है। और आई होप जो बहुत सारे बच्चे मुझे सुन रहे हैं उन सबके मोबाइल में जियो का सिम है ना अवश्य होगा।
ठीक है, तो इससे क्या फ़ायदा होता है, marketing की इन्फॉर्मेशन लेने से हमें पता लगता है हमारी अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, थ्रेट क्या है। तो मुकेश अंबानी को अपॉर्चुनिटी पता लगी कि यही अपॉर्चुनिटी है, थ्रेट मतलब कि हमारी दिक्कतें क्या है, अगर हम ये काम करेंगे तो मार्केट में हमसे क्या दिक्कतें हो सकती हैं, ठीक है ना, राइट। जैसे ऑनलाइन लोग परचेस करने लगे तो जो फिजिकल स्टोर वाले हैं उनको बड़ी दिक्कत हुई। तो ये इन्फॉर्मेशन हमें गैदर करनी चाहिए। फिर उसके बाद प्लानिंग, प्लानिंग क्या करा, प्लानिंग में ये सोचा कि किस दिन अनाउंस करूँगा, जैसे रात को आठ बजे, आठ दिसंबर को, भाइयों और बहनों आज रात बारह बजे से एक हज़ार के पाँच सौ के नोट बंद हो किए जाएंगे, ठीक है। तो इन प्लानिंग करो कि कब करना है, कब फ्री करना है। फिर दिवाली में फ्री किया, उसके बाद तीन महीने और फ्री किया, ठीक है। यानी कि मैं कैसे प्रोडक्शन करूंगा, कैसे उसे प्रमोट करूंगा, कैसे उसको मार्केट में लॉन्च करूंगा, है ना। वही तरीका होता है, नए प्रोडक्ट को लॉन्च करते हैं तो भैया किसी सेलिब्रिटी को ले लिया, राइट, वो तरीका। फिर प्रोडक्ट डिज़ाइन, है ना। अब डिज़ाइन की अगर बात करें प्रोडक्ट डिज़ाइन की, तो भैया देखो आजकल प्रोडक्ट जो बिक, जो दिखता है वही बिकता है, तो नए नए तरह की डिज़ाइनिंग चीज़ें आने लगी हैं। तो जैसे अगर मैं दिखाऊँ, देखो ये परफ्यूम है, अब इसकी बॉटल ही है ना, तो परफ्यूम की स्मेल के साथ साथ परफ्यूम का लुक्स भी बहुत मैटर करता है, ठीक है। तो इसकी बॉटल है, इसके अंदर परफ्यूम है, राइट, ब्रांड वैल्यू क्या है, राइट। तो लुक्स भी चीज़ें करता है। इसे क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं प्रोडक्ट का डिज़ाइन और डेवलपमेंट, ठीक है, राइट। ये हो गया। अब बॉक्सेस आते हैं जैसे कागज़ के, ठीक है, तो वो आजकल इस तरह के बॉक्सेस आ रहे हैं, राइट। तो ये क्या हो गया, प्रोडक्ट का डेवलपमेंट कि भाई प्लास्टिक की जगह पेपर बॉक्सेस को हम बहुत अच्छे से बना सकें, ठीक है ना। तो प्रोडक्ट एंड डिज़ाइन डेवलपमेंट हो गया। इससे क्या होता है, marketing में कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिलता है। मैं उस प्रोडक्ट को खरीदता हूँ जो देखने में बढ़िया होता है, यार ये बढ़िया लग रहा है देखने में। तो एक सिंपल पॉलीथिन में है ना, पिन्नी से बोल देते हैं ना, तो उसमें पैक करके लो या उसमें पैक करके दो, तो इससे देखने में अच्छा लगेगा ना, राइट। तभी तो गिफ्ट बिकते हैं कैडबरी के, खाली पिन्नी में चॉकलेट थोड़ी देते हो, गिफ्ट पैक इसलिए बिकता है देखने में। स्टैंडर्डाइजेशन एंड ग्रेडिंग, अब स्टैंडर्डाइजेशन क्या होता है, जैसे भाई I S I mark देख के ही खरीदूंगा, ठीक है ना, राइट। इलेक्ट्रिसिटी सामान को, किसी और चीज़ का सामान है, गोल्ड खरीदूंगा तो हॉल मार्क देख के खरीदूंगा। तो ये स्टैंडर्डाइजेशन। अगर हम इंडिया में सामान खरीदते हैं किसी प्रोडक्ट को, ठीक है ना, तो उस पर F S S I number होता है स्टैंडर्ड। जैसे हमने एपी खरीदी, एपी, तो एपी पे देखो एफ दिख रहा है ये, है ना, ये नंबर, ये, ये, तो ये स्टैंडर्डाइजेशन दिखाता है कि हाँ भाई प्रोडक्ट स्टैंडर्डाइजेशन है, हमारी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस ने उसे क्या कर रखा है, अप्रूव कर रखा है, राइट। तो ग्रेडिंग, ग्रेडिंग में जैसे होता है चावल टुकड़ा, सेला, आधा बासमती, पूरा बासमती, तो इसे हम क्या बोलते हैं, ग्रेडिंग। चाय में भी आती है येलो टी, ग्रीन टी, ठीक है, तो ये ग्रेडिंग होता है, राइट। अब देखो ग्रेडिंग में ये, ये टमाटर बेकार है, ये टमाटर अच्छा है। पैकिंग एंड लेबलिंग, अगला आता है पैकिंग एंड लेबलिंग, है ना। ये आप पढ़े रहे हो ग्रेडिंग, जो रेड और ब्लू से है ना, बस वो पढ़ना ध्यान से, पैकिंग एंड लेबलिंग। अगर पैकिंग की बात करें तो देखो पैकिंग का मतलब होता है उसकी पैकिंग कितने बड़े तरीके से की गई है। अब जैसे ये डब्बा देखो, है ना, राइट, बढ़िया तरीके से इसकी पैकिंग की गई है, देखने में अच्छा लगा, तो ये किसमें आता है? ये प्रोडक्ट डिज़ाइन भी कवर करता है, राइट, ये स्टैंडर्डाइजेशन भी कवर करता है और ये पैकिंग एंड लेबलिंग भी कवर करता है और ये ब्रांडिंग भी कवर करता है। लेबलिंग क्या होता है? लेबलिंग होता है इसके पीछे का ये देखो इंफॉर्मेशन, लेबलिंग मीन्स इंफॉर्मेशन। हालांकि ये किसी और भाषा में लिखी है कुछ बातें, ठीक है, जैसे लिखा ना, इसमें क्या लिखा होता है, कब बना 2020, एक्सपायरी कब है 2021, ये सारी इन्फॉर्मेशन है, प्रोटीन कितना है, दिख रहा है ना आपको, राइट, इसमें फैट कितना है, एनर्जी कितनी है, इंग्रेडिएंट्स क्या क्या हैं, ठीक है, प्रोडक्ट कंपनी क्या कहती है, right, twin tower Malaysia, Malaysia का है ना, आलमंड है, ये सारी चीज़ें, ये कहाँ बना हुआ है, ठीक है, कौन सी कंपनी, तो ये इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं हम लेबलिंग, ठीक है। तो हर चीज़ पे लेबल आता है, इस पे देखोगे तो इस पे भी देखो लेबल है सारा। लेबल मतलब, लेबल का मतलब होता है उसके ब्रांड का नाम भी, डिज़ाइन भी और उसकी सारी इंफॉर्मेशन भी, ठीक है। तो देखो ये भी लेबल है, ये डिज़ाइन हो गया ब्रांड का, ये प्रोडक्ट का लेबल हो गया और इसकी इंफॉर्मेशन का लेबल हो गया, ठीक है ना। ब्रांडिंग इसके साथ कवर हो गया। तो ब्रांडिंग का मतलब क्या होता है, अपने डिज़ाइन का कोई भी लोगो बनाना, जैसे एप्पी का ये लोगो है, ये यहाँ से काट दो तो आईफोन का बन जाता है, राइट। या इस तरह की है ना ब्रांडिंग करना कि हमारे कि हर प्रोडक्ट पर ये ट्विन टावर बना होगा, ठीक है। तो ये क्या होता है, ब्रांडिंग। तो ब्रांडिंग से क्या होता है, प्रोडक्ट डिफ्रेंशिएट होता है, यूनिक बनता है। जैसे ये मैकडी का ये हो गया है ना, ऑडी का चार सर्कल होते हैं, तो ये ब्रांडिंग होता है। हर एक प्रोडक्ट, हर एक कंपनी अपना यूनिक ब्रांड और यूनिक सिंबल बनाती है। कस्टमर सपोर्ट सर्विस, अब जैसे आपने देखी होगी ना फिल्म बताई थी मैंने आपको रॉकेट सिंह, तो कस्टमर सपोर्ट सर्विस वही होती है कि भाई प्रोडक्ट बेचने के बाद आप कस्टमर को घर तक क्या करते हैं, इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, उसको सपोर्ट करते हैं। एक कॉल पे कस्टमर आपके कस्टमर के घर पे कंपनी वाले पहुंच जाएंगे, सर आपका प्रोडक्ट हम घर पे ठीक करके जाएंगे, जिसे आप बोलते हैं वारंटी, कि भैया फाइव ईयर वारंटी कर दी, एक्सटेंडेड वारंटी हो गई बिना किसी टेंशन के। प्राइसिंग ऑफ द प्रोडक्ट मैंने बताया ही है, ठीक है ना, राइट, कि प्राइस कहाँ लिखा होता है, हमेशा लेबल पे लिखा होता है प्राइस, जैसे यहाँ लिखा होगा ना टेन रुपीज़, ठीक है। तो प्राइसिंग डिपेंड करता है किसके ऊपर, बहुत सारी चीज़ों के ऊपर कि अगर मुझे मार्केट में सर्वाइव करना है, जैसे हमने कहा था सर्वाइवल के लिए क्या चाहिए हमें, मैं प्राइस को या तो मिनिमम रखूंगा या जीरो, क्या प्राइस को मैं एट पार रखूंगा। जैसे जियो, जियो ने तो फ्री कर दिया, मतलब उससे बड़ी बात क्या होगी। प्रोडक्ट कंपटीशन कितना है, है कि नहीं बात। तो इकोनॉमिक्स में पढ़ते हो ना भैया, कई प्रोडक्ट ऐसे होते हैं कि मैं एक रुपये भी उसमें एक्स्ट्रा चार्ज नहीं कर सकता, मुझे दूसरे के बराबर ही रखना पड़ेगा। उसे बोलते हैं प्राइसिंग ऑफ द प्रोडक्ट, कि आप क्या चाहते हैं, राइट। उसके बाद आता है हमारा प्रमोशन। प्रमोशन वही जो भी बताया आपको कि मैं उसको कैसे प्रमोट करूंगा। जैसे कई बार लिखते हैं ना ट्वेंटी परसेंट ऑफ, है ना, पैकेट पे लिखा होता है टेन परसेंट एक्स्ट्रा, ठीक है, वो प्रमोशन के वो जाते हैं ना, राइट। और बाय वन गेट वन, तो ये सब होते हैं प्रमोशन के टूल्स जिससे कस्टमर अट्रैक्ट होता है, ठीक है। फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन सिंपल कि मैं उस प्रोडक्ट को तुम्हारे घर तक कैसे पहुंचाऊं, तो फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन को बोलते हैं चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। अगर आपका प्रोडक्ट ऐसा है कि बहुत जल्दी खराब हो जाएगा तो डायरेक्ट चैनल यूज़ करें, यानी कि सीधा फैक्ट्री से खरीदें, ठीक है। शॉर्ट चैनल, जैसे ब्रेड है, तीन चार दिन में खराब होगी तो शॉर्ट चैनल, दूध है शॉर्ट चैनल यूज़ करना पड़ेगा। अगर आपका प्रोडक्ट ऐसा है कि जो लाइफ लॉन्ग चलेगा, मतलब लाइफ लॉन्ग मतलब बहुत साल तक चलेगा, जैसे ये परफ्यूम है ना, तीन चार साल, चार साल, पाँच साल, तो इसमें आप लॉन्ग चैनल यूज़ कर सकते हैं, बाहर से मंगा सकते हैं ना, ठीक है। ऐसी ट्रांसपोर्टेशन, अब मैं पहुंचाऊं कैसे, अब ये आया होगा शिप में, राइट, अगर ये आया होगा हमारे यहीं बनता है, जहाँ पे हम पढ़ाते हैं नोएडा के पास इसी फैक्ट्री है, तो ये ट्रक में आ गया होगा। कोयला होता है, है ना, तो कोल कैसे आता है, राइट, कोल आता है ट्रेन से, क्योंकि ट्रक में नहीं आ सकता, ठीक है ना। वो पिक्चर देखी ना तुमने जो मिल्खा सिंह के ऊपर बनी थी, उसमें गाना था मिल्खा सिंह में, है ना, कोयला काला है चट्टानों ने पाला है, अंदर काला बाहर काला है ना, तो उसमें वो ट्रेन के ऊपर भागता है हीरो, तो यानी कोयला हमेशा ट्रेन पे आता है। ट्रांसपोर्टेशन आपको चूज करनी है। और आखिरी में स्टोरेज एंड वेयर हाउस, ठीक है ना। अगर आपको अभी गर्मियाँ हो रही है तो गर्मी में भी मज़ा लेना है किसका, मटर का। तो मटर भी जो होती है वो सफल मटर का पैकेट आता है, वो कहाँ रहता है, स्टोरेज में, है कि नहीं बात, वेयर हाउस में रखते हैं, स्टोर में रखते हैं, राइट, ठंडी जगह पर उसको रखा जाता है, है कि नहीं बात। तो ऐसे बहुत सारी सब्जियाँ होती हैं या बहुत सारे फ्रूट्स होते हैं। अब जैसे कीवी इंडिया का प्रोडक्ट नहीं है, बाहर से आता है, तो उसको स्टोर करके वेयर हाउस में लेके आया जाता है। तो हमें इन्वेंट्री सिस्टम के लिए स्टोर और वेयर हाउस बनाना पड़ता है। आई आपको बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब बात आती है सर इसको याद कैसे करेंगे, तो इसको याद करने के लिए मैंने एक बहुत ही बढ़िया और अब तक का बहुत ही मज़ेदार कोड बना रखा है आपके लिए, तो उसको देख लेते हैं, राइट। तुम्हारे पास बहुत सारे अकाउंट तो हैं ही सोशल मीडिया के, तो एक तो तुम्हारा है सर व्हाट्सएप, सर उसकी डीपी, सर आपके व्हाट्सएप की डीपी बहुत बढ़िया, WhatsApp DP, Twitter DP, Insta DP, है ना, राइट। अगर आप मुझे इंस्टा पे ढूंढेंगे, अब बात निकल गई है दूर तक तो बता ही देता हूँ, तो Ankur underscore Agarwal zero seven से आप ढूंढेंगे तो मैं मिल जाऊँगा। WhatsApp DP, Insta DP, Twitter DP, लेकिन सब पर भारी स्नैपचैट प्यारी। वाह सर मज़ा आ गया। ये एक ऐसा कोड है जिस पे मैंने बहुत दिमाग लगाया, बहुत टाइम इसमें मैंने बनाने में लगाया है। तो मैं लिखवाऊंगा नहीं, नंबर से बता देता हूँ आपको। देखो डब्लू से बनेगा पॉइंट नंबर ट्वेल्व, इस डी से बनेगा थ्री, पी से बनेगा पॉइंट नंबर टू। जिन बच्चों के पास ये बुक है ये पॉइंट नंबर है ना, इसके हिसाब से। ट्विटर के टी से बनेगा पॉइंट नंबर इलेवन, इसके डी से कुछ नहीं है, पी से बनेगा पॉइंट नंबर फाइव, इंस्टा के आई से बनेगा पॉइंट नंबर वन, डी और पी के दोनों से बनेगा पॉइंट नंबर टेन, एस से बनेगा पॉइंट नंबर फोर, पी से बनेगा पॉइंट नंबर एट, बी से बनेगा पॉइंट नंबर सिक्स, स्नैप के सेवन और प्यारी के पी से पॉइंट नंबर नाइन। तो सारे पॉइंट कवर हो गए। तो क्या याद रखेंगे आज के बाद, जब भी कोई तुमसे पूछे भैया marketing कैसे करनी है, marketing करनी है सोशल मीडिया पर, तो marketing का फंक्शन सोशल मीडिया पर, एकदम से गाना गाता WhatsApp DP, Twitter DP, Insta DP, सब पर भारी स्नैपचैट प्यारी, सब पर भारी स्नैपचैट प्यारी। तो आई होप आपको बात समझ में आई होगी, राइट। कोड बढ़िया लगा हो, वीडियो पसंद आई हो तो इसे जरूर जरूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है ना। तो एक बार मुस्कुरा दें क्योंकि आप मेरे चैनल पर हैं। मिलता हूँ अगले लेक्चर में, तब तक अच्छा चलता हूँ, दुआओं में याद रखना मेरे जिक्र का।